हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास सिक्स के सब्जेक्ट एसएसटी यानी सामाजिक विज्ञान का भाग पहला, हमारा अतीत का CHAPTER-1, क्या, कब, कहाँ और कैसे पढ़ेंगे। इसमें सबसे पहले आपको एक फ़ोटो दिखाई दे रही है जिसमें एक लड़की है राशिदा। राशिदा आप ही की तरह एक स्टूडेंट है। तो राशिदा बैठी अखबार पढ़ रही थी। अचानक उसकी निगाह एक सुर्खी पर पड़ी, सौ साल पहले। वह सोचने लगी कि ये कोई कैसे जान सकता है कि इतने वर्षों पहले क्या हुआ था। तो जैसे ही राशिदा के मन में सवाल उठ रहे हैं कि सौ साल पहले क्या हुआ था, उसी प्रकार से आप सभी के मन में भी ये सवाल उठते होंगे कि इतने सालों पहले क्या हुआ था और कैसे इसको जाना जा सकता है। तो इसके लिए सबसे पहले कैसे पता लगाएँ, यह जानने के लिए कि कल क्या हुआ था, तुम रेडियो सुन सकते हो, टेलीविज़न देख सकते हो यानी टीवी, या फिर अखबार पढ़ सकते हो। साथ ही ये जानने के लिए कि पिछले साल क्या हुआ था, तुम किसी ऐसे व्यक्ति से बात कर सकते हो जिसे उस समय की स्मृति हो। यानी पिछले साल क्या हुआ था इसको जानने के लिए किसी ऐसे व्यक्ति से बात करो जिसको ये याद हो कि पिछले साल क्या हुआ था। लेकिन बहुत पहले क्या हुआ था ये कैसे जाना जा सकता है। इसके लिए सबसे पहले अतीत के बारे में हम क्या जान सकते हैं। अतीत के बारे में बहुत कुछ जाना जा सकता है, जैसे लोग क्या खाते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, किस तरह के घरों में रहते थे। हमें आखेटकों यानी शिकारियों, पशुपालकों यानी जो पशुओं का पालन करते थे, पशु पालते थे, कृषकों यानी किसान, शासकों यानी राजा रानी जो हुआ करते थे, व्यापारियों, पुरोहितों और शिल्पकारों। शिल्पकार वो जो भवन इत्यादि का निर्माण करते थे, कलाकार, संगीतकारों या फिर वैज्ञानिकों के जीवन के बारे में जानकारियाँ हासिल कर सकते हैं। यही नहीं, हम यह भी पता कर सकते हैं कि उस समय बच्चे कौन से खेल खेलते थे, कौन सी कहानियाँ सुना करते थे, कौन से नाटक देखा करते थे या फिर कौन-कौन से गीत गाते थे। इसको पता लगाने के लिए सबसे पहले हमें ये पता लगाना आवश्यक है कि लोग कहाँ रहते थे। तो इसमें है मानचित्र एक, पृष्ठ दो यानी पेज नंबर दो पे नर्मदा नदी का पता लगाओ, इसमें लिखा है। तो हम आगे आने वाले मानचित्र में बताएँगे कि नर्मदा नदी कहाँ पर है।
कई लाख वर्ष पहले से लोग इस नदी के तट पर रह रहे हैं। यानी जो नर्मदा नदी है उस पर जो लोग हैं वो आज से नहीं कई लाख वर्ष पहले से रह रहे हैं। यहाँ रहने वाले आरंभिक लोगों में से कुछ कुशल संग्राहक थे, यानी आरंभिक यानी प्रारंभ से ही रह रहे हैं, और जो कुशल संग्राहक है यानी इकट्ठा करने वाले, एकत्रित करने वाले, जो आसपास के जंगलों की विशाल संपदा से परिचित थे। यानी जो लोग वहाँ रहते थे नर्मदा नदी के किनारे, वह उनको पता था कि जंगलों में कहाँ क्या है। अपने भोजन के लिए वह जड़ों, फलों तथा जंगल के अन्य उत्पादों का सही से संग्रह यानी इकट्ठा करते थे। वे जानवरों का आखेट यानी शिकार भी करते थे। अब इसके बाद है, अब तुम उत्तर पश्चिम के सुलेमान और किरथर पहाड़ियों का पता लगाओ। इसी क्षेत्र में कुछ ऐसे स्थान हैं जहां लगभग आठ हजार पूर्व स्त्री पुरुषों ने सबसे पहले गेहूं और जौ जैसी फसलों को उपजाना प्रारंभ किया। उन्होंने भेड़, बकरी और गाय बैल जैसे जानवरों को पालतू बनाना शुरू किया। यानी उन्होंने सबसे पहले क्या किया, गेहूं और जौ का उत्पादन भी किया और साथ में जो जानवर थे जिनमें भेड़, बकरी और गाय बैल शामिल थे, उनको उन्होंने सबसे पहले पालतू बनाना प्रारंभ किया, यानी घरों में पा, पालना प्रारंभ किया। ये लोग गांव में रहते थे। उत्तर पूर्व में गारो तथा मध्य भारत में विंध्य पहाड़ियों का पता लगाओ। ये कुछ अन्य ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ कृषि का विकास हुआ, जहाँ सबसे पहले चावल उपजाया गया। वे स्थान
विंध्य के उत्तर में स्थित है। अब आप जैसे कि नक्शे में है कि उत्तर है सबसे ऊपर, तो उत्तर पश्चिम में आपको ये दिखाई देगा सुलेमान और किरथर की पहाड़ियाँ, जो यहाँ पे क्या है, हमारा पाकिस्तान है। यहाँ पे गेहूं जो उगाया जाता था। अब उसके बिल्कुल विपरीत में देखेंगे पूर्व दिशा की ओर उत्तर पूर्व में गारो की पहाड़ियाँ थी, और ये गारो की पहाड़ियाँ अरुणाचल, मेघालय, आसाम के आसपास है। अब उसके बाद आप देखेंगे नीचे बिल्कुल बीच में विंध्य की पहाड़ियाँ हैं। यहाँ इसके उत्तर में चावल का उत्पादन होता था और विंध्य विंध्य की पहाड़ियों के नीचे ही आपको नर्मदा नदी भी नज़र आएगी, क्योंकि उसमें पीछे पूछा गया था कि नर्मदा नदी का पता लगाओ। तो ये हमारी नर्मदा नदी है। यहाँ पर बीस बीस लाख वर्ष पहले मानव रहता था।